नमस्कार, News India 24x7 के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस समय देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। आज़ादी की जो पहचान है वो है भारतीय संविधान, हिंदुस्तान का संविधान। हिंदुस्तान के संविधान को लेकर तमाम तरह की कथाएं चलती रहती हैं। उसकी कल्पना को लेकर, उसकी अवधारणा को लेकर, आज़ादी के आंदोलन, संविधान की भूमिका, उसमें जो हमारे बड़े नेता हैं उनकी भूमिका को लेकर भी कहानियां चलती रहती हैं। इतिहास जो है उलझा हुआ सा लगता है, उलझी हुई कहानियां, गुथी हुई कहानियां और एक दूसरे में सिमटते, बिसरते, मिलते, उलझते नेता। सबकी अपनी अपनी कहानियां हैं, लेकिन सच क्या है, भारतीय संविधान कैसे बना, उसकी क्या रूपरेखा रही, क्या किया गया और क्या उसका इंटेंशन था, इस सब को जानना बेहद ज़रूरी है। उसके लिए और उसके पीछे की क्या कहानियां हैं उसको जानने के लिए ये एक बेहतरीन किताब है, भारतीय संविधान की अनकही कहानी। इस किताब को लिखा है राम बहादुर राय साहब ने, जो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के अध्यक्ष हैं, बरसों बरस राजनीतिक पत्रकारिता करते रहे। वो संविधान को मन से जानते हैं, उनके पास कहानियां जो है ना ढूंढनी नहीं पड़ती। यदि आप किताब नहीं पढ़ते हो तो राय साहब से मिले, वो पूरी कहानी सुनाएंगे। राय साहब इस वक्त हमारे साथ हैं। राय साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है जो आपने किया है, बहुत महत्वपूर्ण किस्सा है, क्योंकि भारतीय संविधान तो उपलब्ध है, लेकिन उसकी जो अनकही कहानियां हैं, प्रभात प्रकाशन को भी मैं इसका शुक्रिया अदा करूं कि प्रभात प्रकाशन ने ये किताब छापी है। 500 पेज की किताब है, मोटी किताब है, 500-600 पेज लिखे हुए हैं। सर, इतनी उलझी हुई कहानियों में आज का जो माहौल है, ये एक खतरा आपने क्यों मोल लिया?
इसमें कोई खतरा नहीं है। <laughs> भा, भा, भारतीय संविधान की जो अनकही कहानी है वह वास्तव में संविधान की जो हमारे यहाँ अवधारणा हुई, पह, सबसे पहले संविधान शब्द आया, उसके बाद <clears throat> संविधान के लिए मांग उठने लगी, से लेकर के जब 9 दिसंबर 1946 को अंततः संविधान सभा बैठी, तो तब से लेकर और संविधान के बनने तक
ये सच बोलने का खतरा है। बैठक हुई, जी।
इसमें वो पूरी कहानी आ गई है। संविधान को समझाने वाली तो बहुत किताबें हैं। संविधान की साधारण लोगों को
जानकारी।
वो कैसे बना संविधान, किस तरह की राजनीति हो रही थी, दावपेच हो रहे थे, क्या कठिनाइयाँ थी, और वास्तव में जब संविधान सभा बैठी तो किस मकसद से बैठी थी, क्या वह मकसद हासिल कर सके, ये सब बातें इसमें हैं।
जी। है।
और <clears throat> ये हमारी संविधान में रुचि बहुत पहले से रही है। मैं आपको बताऊं कि ये लिखा भी है और हम आपको बताते हैं कि जब मैं मीसा में बंद था तो उन दिनों हमको जेपी की,
आपने तो इतना लिखा है कॉलम्स में भी। क्या ये बात ठीक है कि सबसे पहले आदमी थे राम बहादुर राय जो मीसा में बंद हुए 1974 में?
हाँ, नौ नौ अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर को मुझे मीसा में बंद किया गया और सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले से, जो ऐतिहासिक फैसला है, उससे हम नवंबर चौहत्तर में छूटे। और डॉक्टर एन एम घटाटे ने उस मुकदमे को लड़ा था और पी एन भगवती का वो फैसला था और चंद्रचूड़ का। <clears throat> तो ये जब हम मिसा में बंद थे उस समय ही मुझे एक जेपी की पुस्तक छोटी सी मिली, वो बड़ी चर्चित पुस्तक है, राज्य व्यवस्था की पुनर्रचना एक सुझाव। उसमें वो संविधान की बात करते हैं और तब से हमारी जो इस बारे में रुचि हुई, हम पॉलिटिकल साइंस के विद्यार्थी भी रहे हैं, तो हम ये, और उसके बाद बहुत लोगों से बातचीत हुई है, तो मुझे ऐसा लगा कि संविधान की बनने की कहानी गायब है।
जी।
संविधान है लेकिन संविधान को की यात्रा के बारे में कोई किताब है नहीं।
संविधान है लेकिन कैसे बना, क्या हुआ, सब कुछ
तो हमने शुरुआत की लिखना और हमने ये इसका जो पहला चैप्टर है वह हमारे लिखने में वो पहले पहला चैप्टर नहीं था। पहला हमने शुरुआत तो की थी 9 दिसंबर 1946 को जब जब संविधान सभा बैठी है तो उससे, लेकिन बाद में मुझे के एम मुंशी की एक किताब हाथ लगी जो हमारी लाइब्रेरी में है, पिलग्रिमेज टू फ्रीडम।
पहली बैठक के साथ।
तो उसमें के एम मुंशी ने एक एक चैप्टर लिखा है और वो बहुत अद्भुत है, इसलिए उस
मुंशी तो मेंबर रहे हैं संविधान
मुंशी जी मेंबर भी थे और मुंशी जी उन लोगों में से थे जिनको गांधी जी ने प्रेरित किया कि आप संविधान सभा से जुड़िए, संविधान से जुड़िए। उसकी उसकी भी कहानी इसमें है। लेकिन मैं जो बताना चाहता था वो ये कि वो।
9 दिसंबर 1946 को जब संविधान सभा बैठी है तो उस कार्रवाई शुरू हुई 11 बजे, लेकिन संविधान सभा के ज़्यादातर सदस्य, मुस्लिम लीग तो बहिष्कार कर रही थी, परंतु मुस्लिम लीग के भी कई सदस्य एक डेढ़ घंटे पहले आ गए थे। तो ए, वो जो एक डेढ़ घंटा है वो कितना संदेह से भरा हुआ था, उहापोह से भरा हुआ था, लोगों को लग ही नहीं रहा था कि हम संविधान सभा में बैठने तो जा रहे हैं, लेकिन क्या हम संविधान बना पाएंगे।
बैठने के हिस्सेदार हो रहे हैं जी।
यानी उतनी विकट परिस्थितियां थी और <clears throat> वो उस विकट परिस्थिति को बढ़ाया अंग्रेजों ने, क्योंकि 9 दिसंबर से ठीक एक दिन पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू लंदन से वापस आए थे। प्रधानमंत्री जो ब्रिटेन के थे एटली, तो क्लीमेंट एटली उनका पूरा नाम था।
एटली का जो
क्लीमेंट एटली ने एक अचानक बैठक बुलाई 6 दिसंबर 1946 को। तो और यहाँ से उस समय के जो वाइसराय थे वेवेल, वेवेल के साथ 5 नेता गए। जवाहरलाल नेहरू गए, सरदार बलदेव सिंह गए, जिन्ना गए, लियाकत अली खान गए, ये सब लोग वेवेल के साथ गए।
लंदन गए,
और वहाँ जो बातचीत हुई वो बातचीत विफल हो गई। तो जिन्ना वहाँ रुक गए, बाकी लोग रुक गए। सरदार बलदेव सिंह और जवाहरलाल नेहरू तुरंत वापस आए और जब आए तो ये 7 की शाम को आए हैं, एक दिन का गैप था। संदेह ये था कि शायद संविधान सभा 9 को न बैठे। और एक बात और बताना चाहता हूँ कि वेवेल ये चाहते थे, वेवेल भी वापस आए और वेवेल ये चाहते थे कि संविधान सभा का उद्घाटन वो करें, लेकिन कांग्रेस के नेतृत्व ने ये स्वीकार नहीं किया। कहा कि हम अपनी अपना संविधान बनाने जा रहे हैं, तो ये उद्घाटन हम वाइसराय से नहीं कराएंगे।
हम अपने नेतृत्व
वाइसराय नाराज होकर के दिल्ली छोड़कर चला गया, अप, अपना अपमान मान करके। लेकिन लोगों को ये लग रहा था कि लंदन में बातचीत विफल हो चुकी है, मुस्लिम लीग ने बहिष्कार कर दिया है,
पहले ही बहिष्कार कर दिया,
देश में दंगे हो रहे हैं क्योंकि डायरेक्ट एक्शन हो चुका था। ऐसी परिस्थिति में क्या हम अपना संविधान बना सकेंगे? तो लोगों के चेहरे पर सवाल थे।
गोपीनाथ बारदोलई असम से आए थे, वो उस समय असम के प्रधानमंत्री भी थे, लेकिन गोपीनाथ बारदोलई को असम के भविष्य पर संदेह था कि वो असम भारत में रहेगा या पाकिस्तान जो बनने जा रहा है उसमें रहेगा।
जी। संकट
ऐसी परिस्थिति में वो एक घंटे का वर्णन के एम मुंशी ने अपने मेमोयर में किया है। हमने इसलिए उसको पहला चैप्टर बनाया और फिर उसके बाद 9 दिसंबर का दूसरा चैप्टर है। लेकिन संविधान में का जो महत्वपूर्ण दिन है वो है जब तेरह दिसंबर को जवाहरलाल नेहरू संविधान सभा में जो संविधान बनने जा रहा है उसका उद्देश्य संकल्प प्रस्तुत करते हैं और उसके बाद जो है वो उस पर बड़ी बहस होती है और अंततः जवाहरलाल नेहरू को ये लग रहा था कि वो प्रस्ताव रखेंगे, लोग मान लेंगे और तुरंत पारित हो जाएगा, लेकिन उस पर बड़ी बहस हुई और सबसे बड़ा सवाल उनके प्रस्ताव पर जो रखा वह एम आर जयकर ने रखा और कहा कि जब मुस्लिम लीग ने बहिष्कार कर रखा है तो इस हम लोग इंतज़ार करें उनका आने का।
मान जाएंगे।
इस पर बहस चली, दोनों तरफ से चली, लेकिन अंततः 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को जवाहरलाल नेहरू का वो प्रस्ताव भी स्वीकार कर लिया गया और तब तक ये करीब करीब स्पष्ट हो गया था कि मुस्लिम लीग बहिष्कार करती रहेगी।
नेहरू की आपने जिक्र किया, नेहरू आजकल चर्चा करने में भी विवाद होता है, नेहरू का नाम, और भारतीय संविधान में नेहरू को लेकर बात होती है। लेकिन मैं उससे पहले गांधी को लेकर बात करना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान की आज़ादी के पूरे आंदोलन में तो गांधी का नाम होता है, लेकिन संविधान को लेकर गांधी कहीं खो जाते हैं, क्या ऐसा है?
ये ऐसी धारणा है जो आपने अभी कहा, लेकिन सच्चाई उसमें नहीं है। और देखिए क्या है, हम लोग मानसिक रूप से अभी भी गुलाम हैं। ये कठोर शब्द है, बहुत नरम शब्दों में भी कहेंगे तब भी बहुत कठोर है, लेकिन ये सच्चाई है। सच्चाई इसलिए मैं कहता हूँ क्योंकि ग्रेनविल ऑस्टिन नाम का एक व्यक्ति हुआ है जिसको हमारे यहाँ के सुप्रीम कोर्ट के जज, हमारे यहाँ के राजनेता, हमारे यहाँ के प्रोफेसर उसको परमात्मा का अवतार मानते थे और उसने संविधान पर दो किताबें लिखी अपने जीवन में। पहली किताब लिखी Indian constitution the cornerstone of a nation, और दूसरी किताब उसने लिखी <clears throat> मेक ये constitution इन द ने दूसरी किताब लिखी कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपीरियंस। तो ये दो किताबें उसने लिखी है, यानी working of the Indian constitution दूसरी किताब का टाइटल है, यानी संविधान ने काम कैसे किया। अब वो जो पहली किताब उसकी है, उस किताब में उसने ये जगह जगह कैसे लिखा, क्यों लिखा, ये इसके बारे में कहना मुश्किल है। मेरा अपना ख्याल ये है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के के फीडबैक पर उसने ऐसा लिखा। दूसरी बात, मुझे ऐसा लगता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल पेपर्स जो जवाहरलाल नेहरू के थे, उसको वो सारे आ, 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 पेपर्स को नेहरू जी ने ग्रेनविल ऑस्टिन को उपलब्ध करवाए।
क्या आपका कहने का मतलब है कि गांधी की भूमिका को कमतर करने में नेहरू
ग्रेनविल ऑस्टिन ग्रेनविल ग्रेन ग्रेनविल ऑस्टिन यहाँ हाल हाल तक आते रहे हैं, दो तीन साल पहले उनकी डेथ हुई है। मैं उनसे कई बार उनको मैंने सुना है। उस आदमी ने अपनी किताब में भी लिखा और वो उसने एक धारणा पैदा कर दी कि महात्मा गांधी से संविधान सभा दूर थी और महात्मा गांधी का संविधान में कोई रोल नहीं था। तीसरी बात उसने जो खतरनाक स्थापित की वो ये स्थापित की कि महात्मा गांधी जो सोचते थे उसके विपरीत है ये संविधान, और तीनों सरासर गलत है। गांधी जी संविधान सभा से जुड़े हुए थे, गांधी जी संविधान सभा का मार्गदर्शन कर रहे थे। गांधी जी ने इतनी रुचि ली कि संविधान सभा में तीस सदस्य उनके नामित किए हुए थे, और उन तीस के अलावा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जब दूसरी बार उनको सदस्यता का संकट हो गया, क्योंकि वो मुस्लिम लीग के समर्थन से चुनकर आए थे और भारत के बंटवारे के बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सदस्यता समाप्त हो गई थी, गांधी जी ने सरदार पटेल को बुलाया और कहा कि बम्बई की सीट खाली करा करके भीमराव अंबेडकर को चुनवा कर ले आओ।
जो नॉमिनेटेड मेंबर्स में से थे चुनकर रहे थे,
तो एम आर जयकर से इस्तीफा दिलवाया गया और उस सीट पर डॉक्टर अंबेडकर चुन करके आए। मैं ये कहना चाहता हूँ कि गांधी जी अगर न होते तो शायद संविधान सभा अपना काम पूरा नहीं कर सकती थी। इसकी क्यों उपेक्षा की गई मुझे नहीं मालूम, लेकिन वे सारे आ, मैं, मैं ऐसा मानता हूँ कि जवाहरलाल नेहरू ने जो लोगों को, रिसर्च स्कॉलर्स को या विदेशी अध्येताओं को बताया, उससे ये इम्प्रेशन पैदा हुआ।
नहीं, क्या आप इसका इशारा नेहरू की तरफ करते हैं? दूसरा जो बड़ा चरित्र है हमारे इस पूरे इतिहासकार संविधान का, वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपने उनका जिक्र किया। बहुत सारे लोग मानते हैं कि भीमराव अंबेडकर को हमने ओवरप्लेड किया है।
आ, मैं ये कहूँगा कि आइडेंटिटी पॉलिटिक्स की ये ट्रेजेडी है,
जी।
लेकिन यह भी तथ्य है कि भीमराव अंबेडकर ने संविधान सभा में जो उनका रोल था वो पहले के भीमराव अंबेडकर और बाद के भीमराव अंबेडकर से भिन्न था और उसको मैं श्रेष्ठ कहूँगा। संविधान को
मतलब आप आज़ादी के आंदोलन में उनकी भूमिका को लेकर नहीं,
नहीं, मैं दूसरी बात कह रहा हूँ। वह एक स्टेज ऐसा था जब भीमराव अंबेडकर का मत था कि हमको नए संविधान की कोई ज़रूरत नहीं है, 1935 वाला संविधान काफ़ी है। लेकिन जब संविधान सभा बनी, उसके चुनाव हुए तो वो उसमें आए, सदस्य बने। और जब उनको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने संविधान जवाहरलाल नेहरू के प्रस्ताव पर बोलने के लिए निमंत्रित किया, तो जब वो बोल बोलना उन्होंने शुरू किया तो उन्होंने पहले तो यही कहा कि मुझे आश्चर्य है कि ये मेरा नाम वक्ताओं में इतनी जल्दी आ गया है, मैं तैयार नहीं हूँ। लेकिन उसके बावजूद जो वो बोले वह एक राष्ट्रीय नेता का बयान था और उन्होंने बहुत संतुलित वहाँ विचार रखे संविधान की ज़रूरतों के बारे में। उसके बाद जब उनको ड्राफ्टिंग कमेटी बनने लगी और ड्राफ्टिंग कमेटी के वो सदस्य बनाए गए तो फिर उनको आश्चर्य हुआ और बड़ा आश्चर्य हुआ उनको जब वो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन बनाए गए।
चेयरमैन बने।
ये सारी जो बातें हुई, मेरा अपना मानना यह है कि और इसके कोई साक्ष्य तो नहीं है, लेकिन इसको समझा जा सकता है कि इसमें महात्मा गांधी की बड़ी भूमिका थी।
सर, इसमें एक और महत्वपूर्ण मुद्दा है, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन भी रहे। एक मुद्दा बड़ा रहा जिसको लेकर भी चर्चा हुई, सेपरेट इलेक्टोरेट की बात वहाँ हो रही थी। क्या सेपरेट इलेक्टोरेट को लेकर सरदार पटेल और अंबेडकर में कोई मतभेद था?
उसके कोई प्रमाण नहीं है, और आ, मैं
क्या डॉक्टर पटेल की वजह से हुआ, ऐसा आप मानते हैं?
मैं बत, आ, आप जो पूछ रहे हैं मैं इसका की एक पृष्ठभूमि बताना चाहता हूँ। अंग्रेज़ों ने 1935 में और उससे पहले भी 1909 से ही हिंदू और मुसलमानों को अलग करने के लिए उन्होंने मुसलमानों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट की व्यवस्था की थी। अब संविधान सभा के सामने ये सवाल था कि क्या सेपरेट इलेक्टोरेट चलते रहना चाहिए या समाप्त होना चाहिए। तो एक सरदार पटेल की अध्यक्षता में एक सब कमेटी काम कर रही थी और उस वो सब कमेटी बड़ी लंबी चौड़ी थी, ऐसा नहीं कि दो चार लोग थे उसमें, उसमें पचास मेंबर थे। और उस सब कमेटी में मुस्लिम लीग के वे सदस्य भी थे संविधान सभा में जो पाकिस्तान जाने से जिन्होंने मना कर दिया था। उसमें नूरजहाँ बेगम अगर मुझे ठीक याद है तो वो थी, ऐसे कई लोग थे, एक हसरत नोमानी थे बिहार के। उस सब कमेटी की एक जो सब कमेटी थी जिसमें ये बात होती थी कि सेल्फ सेपरेट इलेक्टोरेट के बारे में क्या हम लोगों का सिफारिश होनी चाहिए, क्योंकि उसका काम इतना ही था कि वो एक अपनी रिपोर्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने रख दे, उस पर फैसला कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली करेगी।
सबमिट कर
तो सरदार पटेल उस कमेटी में के एम मुंशी भी थे, उस कमेटी में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भी थे। दुर्भाग्य मैं कहूँगा इसको या अफसोस की बात मैं कहूँगा इसको कि मौलाना आज़ाद सेपरेट इलेक्टोरेट के पक्ष में थे, लेकिन मुस्लिम लीग के जो सदस्य थे उसमें
वो विरोध,
उसमें वो जो महिला थी
नूरजहां का आप जिक्र कर,
उन लोगों ने सरदार से बातचीत के बाद बहुत दृढ़ता से कहा कि सेपरेट इलेक्टोरेट की कोई ज़रूरत नहीं है, और इसलिए सर्वसम्मति से, जिसमें मुस्लिम सदस्य भी हैं, जिसमें दूसरे सदस्य भी हैं, सबने सर्वसम्मति से ये फैसला किया कि नहीं, अब आज़ाद भारत में हिंदू और मुस्लिम के आधार पर कोई अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं होनी चाहिए। हाँ, एससी और एसटी के लिए आरक्षण जरूर होना चाहिए क्योंकि उनको अवसर उपलब्ध नहीं हुआ है, इसलिए हमारा फर्ज है कि हमको अवसर की समानता देनी चाहिए।
रिजर्वेशन की जी नहीं।
इतिहास में वैसे भी होता है कि जो इतिहास लिख रहे हैं, बन रहा है अपने वक्त में, वो अपने अपने तरीके से लिखा जाता है। संविधान से जुड़े हुए जैसे आपने पटेल का जिक्र किया, अंबेडकर का जिक्र किया, नेहरू का जिक्र किया, अबुल कलाम का किया, लेकिन हमने उनको धीरे धीरे वक्त के साथ नए तरीके से गढ़ा है। क्या ये सच कहूँ? सच है?
दो चीज़ है, संविधान का निर्माण एक चीज़ है और उसके बाद भारत का नवनिर्माण दूसरी चीज़ है। तो संविधान में नेताओं का रोल क्या था, इसके बारे में आ, लोगों को जानकारी कम दी गई है।
बहुत कम जानकारी।
संविधान बन जाने के बाद चुनाव हुआ है, सरकारें बनी और उसमें जो लोगों की भूमिका है तो उसके बारे में लोगों को जानकारी है।
वो तो ठीक है, वो जानकारी है लोगों को
और एक बात और लोगों को लोगों के दिमाग में बैठी हुई जो सही भी है कि ये जो भारत एक हज़ार साल बाद जो भारत बना, वह अंग्रेज तो उसको टुकड़े टुकड़े करके जाना चाहते थे, लेकिन उसे एक किया सरदार पटेल ने।
जी।
और ये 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 कैसे एक किया इसके बारे में जानकारी कम है, लेकिन सचमुच वो बड़ा कठिन समय था और कठिन काम था।
काम कठिन था, बहुत कठिन, आज भी नहीं करना मुश्किल काम है।
ये आ, आप सम, आप समझिए कि पैरामाउंटेसी एक शब्द है, यानी चौदह अगस्त या पंद्रह अगस्त को तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को ही घोषणा हो गई कि जिस दिन संविधान में, यानी जिस दिन सत्ता का हस्तांतरण होगा उस दिन पैरामाउंटेसी समाप्त हो जाएगी। यानी जो राज्य हैं छः सौ छः सौ तीन थे, पाँच सौ बासठ कहे जाते हैं, लेकिन वास्तव में लिस्ट उन जब आप उनकी देखेंगे तो 603 हैं वो।
पाँच सौ चौसठ छः सौ तीन है,
वो सब स्वतंत्र हो जाएंगे और उनको इस उनको जो क्राउन से, यानी ब्रिटिश के राजा या महारानी से जो उनको संरक्षण प्राप्त था, जो सुविधाएं प्राप्त थी, वो समाप्त हो जाएंगे। तो और वो चाहें तो पाकिस्तान जा सकते हैं, चाहे तो भारत में रह सकते हैं। इस इसका व्यवहारिक अर्थ यह है कि अंग्रेज ये चाहते थे कि ये आपस में आज़ादी के बाद इतने लड़ें
ये सब कुछ अपने आप ही
कि उनको समझ में आ जाए कि हाँ हम देश नहीं चला सकते, लेकिन हुआ उल्टा।
नहीं चला सकता।
और सरदार पटेल ने, सरदार पटेल को लौह पुरुष कहा जाता है, परंतु जो नेगोशिएशन उन्होंने रियासतों के प्रधानों से की, उसमें जो जिस तरह की उन्होंने मानवीयता, सहृदयता यानी परस्पर प्रेम और भाईचारा दिखाया है, वो अद्भुत था।
किया। जी, परस्पर उसका, उसी से हम अभी तक यूनाइट हैं हम लोग,
और और उसका असर ये पड़ा कि ज़्यादातर ने केवल तीन रियासतों ने, उसमें एक रियासत जवाहरलाल नेहरू के जिम्मे थी, हैदराबाद और जूनागढ़ के को छोड़ करके 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सारी रियासतें भारत में विलीन विलीन हो गई थी।
सब एक साथ। ठीक है। आपने जूनागढ़ हैदराबाद का जिक्र किया तो एक विवाद ये भी चलता है, एक परसेप्शन ये चलता है कि सरदार पटेल ने कहा कि कश्मीर छोड़ सकते हैं, जूनागढ़ हैदराबाद रखें।
अभी तक इस तरह का कोई बयान सरदार का नहीं मिला है। यानी सरदार और वीपी मेनन वीपी मेनन पहली बात है कि एक नया मंत्रालय बना, उस मंत्रालय को सरदार पटेल संभालते थे और उसके सेक्रेटरी वीपी मेनन थे। उस मंत्रालय का नाम था ये स्टेट्स, इंडियन स्टेट्स मिनिस्ट्री। तो उसमें वीपी मेनन ने जो जितना मैंने पढ़ा है उसमें कहीं भी सरदार ने ये नहीं कहा है। सरदार जो है वो हैदराबाद के का मामला पेचीदा था, तो जवाहरलाल नेहरू और सरदार पटेल दोनों ने माउंटबेटन से कहा कि आप हैदराबाद के निज़ाम से बात।
बात करिए। एक चीज़ समझाइए मुझे कि इन सत्तर साल में क्या हुआ कि जिनको आप और किताब में और बहुत सारी जगह पर बड़ा लीडर माना गया, बड़ा रोल प्ले किया, लीडर का बात नहीं, उससे अलग एक तस्वीर है जवाहरलाल नेहरू की। वो हिंदुस्तान की आज़ादी के आंदोलन में भी हिस्सेदार रहे, तमाम चीज़ें हैं, उसकी कम बात हो सकती है, लेकिन अब हम उनको विलन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, कट्टू साइज नहीं कर रहे हैं। कट्टू साइज हुआ पिछले लीडर्स का, पटेल का, अंबेडकर का या और लोगों का, के एम मुंशी तो बहुत लोगों को नाम भी याद नहीं होगा, जबकि उनकी बात महत्वपूर्ण भूमिका रही। लेकिन क्या आप नेहरू को हीरो से विलन बनाने की जो भूमिका या एक्सरसाइज चल रही है उससे सहमत है? या ऐसा हो रहा है?
जवाहरलाल नेहरू को विलेन बनाने की बात नहीं हो रही है। जवाहरलाल नेहरू को ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में समझने की कोशिश हो रही है और उसमें उनका जो योगदान है उसको महत्व भी दिया जा रहा है, लेकिन जहां उनके निर्णयों से नुकसान हुआ है उसको रेखांकित किया जा रहा है।
जी, उसको रेखांकित कर।
अभी तक क्या हुआ था कि नेहरू का महिमा मंडन ज़्यादा हुआ था, परंतु नेहरू कहाँ विफल हो गए इसकी चर्चा नहीं होती थी।
जी,
और नेहरू जैसे मान लीजिए, इस कितने लोग ये जानते हैं कि आज जो राजद्रोह बहुत चर्चा में है, सुप्रीम कोर्ट में जिस पर बाकायदा संवैधानिक पीठ सुनवाई कर रही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निर्देश से राजद्रोह की भारत सरकार समीक्षा करने जा रही है, उस राजद्रोह की वापसी किसने करवाई?
जी, राजद्रोह पर चर्चा, बहस और समीक्षा कर,
जवाहरलाल नेहरू ने करवाई। और जवाहरलाल नेहरू ने 12 मई उन्नीस सौ इक्यावन को अस्थायी लोकसभा में एक संविधान संशोधन प्रस्ताव रखा, जो उस पर बहुत लंबी बहस हुई, वो कमेटी को भी गया और अंततः 29 मई को वो पारित हो गया। और उसके बाद राष्ट्रपति के सामने बड़ा सवाल था कि हम इस पर दस्तखत करें या ना करें। सवाल क्यों था, ये समझने की ज़रूरत है। प्रधानमंत्री हो या सांसद हो, ये संविधान की शपथ लेते हैं। सिर्फ राष्ट्रपति संविधान की रक्षा की शपथ लेता।
शपथ लेता,
और राजेंद्र बाबू के सामने राष्ट्रपति के वो थे, संविधान उन्होंने बनवाया था, तो और उनको संविधान संविधान की रक्षा का प्रश्न उनके दिमाग में सबसे ऊपर रहा होगा।
उसकी रक्षा की शपथ
और पहले संशोधन से संविधान की रक्षा नहीं हो रही थी, दूसरा संविधान लिखा जा रहा था और असंवैधानिक तरीके से लिखा जा रहा था। असंवैधानिक इसलिए क्योंकि लोकसभा अस्थायी थी, राज्यसभा का अस्तित्व नहीं था और संविधान संशोधन के लिए ये दो शर्तें जरूरी हैं।
जरूरी थी। इसलिए जो 1951 का जो फर्स्ट अमेंडमेंट है एटीन मई का, उसको आप उस तरह से देख रहे हैं।
निर्वा नि, निर, हाँ, यानी वो स, उस उस अस्थायी लोकसभा को संविधान संशोधन का अधिकार ही नहीं था,
सर, राजद्रोह की बात आपने की, बहुत मत
तो इसलिए और उसी संशोधन से जो नागरिक स्वतंत्रता प्रतिबंधित हुई या उस पर अंकुश लगा, उससे पुलिस को, प्रशासन को ये अधिकार मिल गया कि 124 ए में आपको उठा करके और राजद्रोह में बंद कर दें।
सबको मौका, किसी को सेडेशन में बंद कर देता।
हाँ,
जी, तो जो दोनों शब्द हैं आपके, धर्मनिरपेक्षता और समाजवाद, इसको लेकर भी आजकल बहुत चर्चा हो रही है। मेरा सवाल ये है, चर्चा जो है उस पर तो आप ज्ञान दीजिए, लेकिन राजद्रोह हो, समाजवाद हो, धर्मनिरपेक्षता हो, पिचहत्तर साल बाद आपने क्यों नहीं बदले? आप नाराज थे तो।
बयालीसवें संविधान संशोधन से इंदिरा गांधी ने एक अच्छा काम किया, संविधान में कर्तव्य का हिस्सा जुड़वाया, लेकिन अच्छा काम भी अगर गलत समय में किया जाए, अनु वो समय अच्छा ना हो तो उसका परिणाम नहीं निकलता। दूसरा, उन्होंने अपनी कुर्सी बचाने के लिए देश में लोकतंत्र का कला घोटा था, उसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, और उसी के <clears throat> उसी को और मजबूत करने के लिए और पॉलिटिकल मोटिव से उन्होंने प्रियम्बुल में संशोधन करवाया।
जी। जी।
दुनिया के किसी संविधान की प्रस्तावना में आज तक संशोधन नहीं हुआ। भारत के भी प्रियम्बुल में ये संशोधन तब अनुचित था।
प्रेम को
और आश्चर्य और आश्चर्य का विषय यह है कि जनता सरकार से लेकर के और बाद की सरकारों तक इस संशोधन पर ध्यान क्यों नहीं दिया गया।
इसको फिर से बदलने की जरूरत लगती है आपको? सर, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की बात हो गई, ये सारा है, बहस तो बहुत सारी हुई, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने जो किया उसमें तो हमने 105 बार बदलाव कर दिया आज।
बदलाव तो इस संविधान की ताकत है, यानी संविधान कोई जड़ वस्तु तो है नहीं, और अगर ज़रूरत है तो उसमें बदलाव होना चाहिए। बदलाव जिस विधि से होना चाहिए वो विधि उचित हो और देश समाज की जो ज़रूरत है उसके अनुसार हो।
वो भी
123 संशोधन हो चुके हैं, लेकिन 123 संशोधन तो संसद ने किए।
सच जी। जी।
हम लोग जो जो सुप्रीम कोर्ट संविधान बदलती है उसकी तरफ ध्यान नहीं देते।
संविधान में बदलाव कर रहे हैं जी,
और मैं ये कहूँगा कि नतीजतन यानी संसद और सुप्रीम कोर्ट ने मिलकर के ये जिस संविधान की हम चर्चा कर रहे हैं, जिस संविधान की कहानी है, वो मूल संविधान की है। वो, वो मूल संविधान के बाद जवाहरलाल नेहरू के पहले संशोधन से लेकर के और आज तक संविधान मेरी जानकारी में आठ बार संविधान जो है वो पुनः लिखा गया।
आज लिखा गया
संविधान का हर संशोधन संविधान का पुनर्लेखन है।
जी, बिल्कुल ठीक है। लेकिन जब री रिटर्न की एक्सरसाइज की गई उसे पूरा नहीं किया गया वाजपेयी सरकार में।
वाजपेयी जी ने एक बड़ी पहल की थी और इस किताब में भी वाजपेयी जी के उस पहल से पहले की जो घटना है उसका उल्लेख है। उन्नीस सौ सत्तानवे में वाजपेयी जी ने एक स्मारक व्याख्यान दिया था और उस व्याख्यान में उन्होंने कहा था कि संविधान की समीक्षा होनी चाहिए।
जी।
वाजपेयी जी ने जो बात कही थी वही बात बहुत पहले लोकनायक जयप्रकाश नारायण ने भी कही थी। तो वाजपेयी जी उस के कथन में एक सातत्यता है, कंटिन्यूटी है।
जी। कंटिन्यूटी।
और जब वो प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने अपना कहा हुआ याद रखा। लिहाजा उन्होंने वेंकट चलैया को,
जस्टिस वेंकटचलैया को,
जस्टिस वेंकट चलैया को उन्होंने बुलवाया, उनसे बात की और उनको तैयार किया कि आप संविधान समीक्षा आयोग के अध्यक्ष हो जाइए।
की जिम्मेदारी सौंपी,
मैं आपको एक और जानकारी देना चाहता हूँ। मेरे एक मित्र थे जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के यंगेस्ट लॉ प्रोफेसर थे, मूलचंद शर्मा, प्रोफेसर मूलचंद शर्मा। मूलचंद शर्मा का वेंकट चलैया से बहुत अच्छा संबंध था। वेंकट चलैया जब आए और आईआईसी में ठहरे, वो उनका फ़ोन आया कि आप मेरे साथ वेंकट चलैया के पास चलिए। तो हम दोनों गए उनके पास, बड़ी देर तक रहे और हम दोनों ने, वो दुविधा में थे, हम दोनों ने उनसे आग्रह किया, और लोगों ने भी किया होगा, मुझे उसकी जानकारी नहीं, लेकिन हम दोनों ने भी वेंकट चलैया साहब से कहा कि आप इस जिम्मेदारी को हाँ करिए, क्योंकि ये बड़ा काम है। और सचमुच उस आयोग ने अच्छी शुरुआत की, बहुत व्यवस्थित पूरे संविधान में उन्होंने देखने की कोशिश की अनुभवों के आधार पर, और पूरे देश में एक बहस पैदा हुई।
शुरू हुई।
मैं यहाँ कहना चाहता हूँ कि कांग्रेस और कम्युनिस्टों ने संविधान समीक्षा आयोग के खिलाफ एक हवा बनाई, और हवा ये बनाई गई, वो राजनीतिक हवा थी कि संविधान को बदला जा रहा है, संविधान को तहस नहस किया जा रहा है। जो आरोप आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार पर लगाया जा रहा है, जिसमें कोई तथ्य नहीं है, कोई वास्तविकता नहीं है, उसी तरह का आरोप वेंकट चलैया आयोग के समय में वाजपेयी सरकार पर लगाया गया और ये कहा गया कि संविधान को तहस नहस करने की कोशिश हो रही है। वाजपेयी जी इससे परेशान हुए और उन्होंने आयोग को और आयोग के सदस्यों को इस संकेत दिया कि आप थोड़ा धीरे चलिए।
उनकी रिपोर्ट आई और मुझे कहना चाहिए कि अफसोस की बात है कि उस रिपोर्ट पर किसी सरकार ने ध्यान नहीं
क्या आपने जो वाजपेयी जी की परेशानी कही वो वाजपेयी जी की घबराहट थी कि उन्होंने बैकआउट कर लिया?
दिया। वाजपेयी जी का वो लोकतांत्रिक दृष्टिकोण था। मैं कई अवसरों का गवाह हूँ जब लोग क्या सोचते हैं ये अगर जान इसकी सबसे पहले जो भनक जिस व्यक्ति को मिलती थी उस व्यक्ति का नाम अटल बिहारी वाजपेयी था।
उसको मानकर वो बात। सर, आपने अभी प्रेसिडेंट का जिक्र किया, सुप्रीम कोर्ट का जिक्र किया कि सुप्रीम कोर्ट के वजह से अमेंडमेंट हुए। अभी राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा है, दो लोगों को दो चीज़ों पर बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, दोनों एक ही है, संस्थाएं अलग अलग हैं, सुप्रीम कोर्ट और प्रेसिडेंट, दोनों जब भी एक्टिव होते हैं तो इलेक्टेड गवर्नमेंट परेशान होती है। क्या उन्हें एक्टिव होना चाहिए, नहीं होना चाहिए?
देखिए, राष्ट्रपति का तो की एक परंपरा बन गई है, केवल अपवाद स्वरूप ज्ञानी जैल सिंह है, अन्यथा कोई राष्ट्रपति नहीं है जिसने उस परंपरा का पालन न किया हो। तो इसलिए राष्ट्रपति, अब हमारा जो लोकतंत्र है वो उसकी उसकी अपनी एक परंपरा विकसित हो गई है।
स्टेबल हो रहा है,
ये जो संविधान है वह प्रधानमंत्री के नेतृत्व में संसदीय लोकतंत्र की परंपरा वाला है।
इसीलिए मैं को बनाता
और मैं आपको ये भी कहूँ कि जो लोग ये जो लोग गांधी जी को कोट करते हैं और हिंद स्वराज को कोट करते हैं, उसी हिंद स्वराज में गांधी जी ने ये कहा है कि आज तो मैं संसदीय लोकतंत्र के लिए काम कर रहा हूँ। यानी हमारे यहाँ जो परंपरा बनी है उस परंपरा में अब राष्ट्रपति की सक्रियता का सवाल नहीं है। राष्ट्रपति को जितना सक्रिय होना चाहिए वो होते हैं और वो हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को के पास संविधान की व्याख्या का अधिकार प्राप्त है और संविधान की व्याख्या सुप्रीम कोर्ट ने करके समय समय पर हस्तक्षेप किए हैं, वो कहीं उचित भी है, कहीं अनुचित भी है।
होते हैं, मतलब आप समझते हैं कि बहुमत की विद्वता को आप साथ जाते हैं।
देखिए, संसद की सर्वोच्चता हमारे यहाँ नहीं है। हमारे यहाँ संविधान की, हमारे यहाँ
सर, कलाम साहब ने दो दो बार ऑफिस ऑफ प्रॉफिट बिल को वापस कर दिया। अब आपने कानूनी बना राइडर लगा रखा कि दो के बाद नहीं करना।
हाँ तो हाँ,
पॉलिटिकल लीडर्स के करेक्टर को लेकर जो राष्ट्रपति ने नोटिफिकेशन पर जिस तरह से प्रतिक्रिया दी, अगर सुप्रीम कोर्ट वो नहीं करता तो फिर क्या होता?
हर देश के जो संवैधानिक परंपरा है वह एक विकसित होती है। ब्रिटेन में संसद की संप्रभुता है, परंतु भारत में संसद का की एक स्वायत्तता है, संप्रभुता नहीं है।
संप्रभुता नहीं, हमारे यहाँ बैलेंसिंग एक्ट है,
हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट को ही संविधान की व्याख्या का अधिकार है और ये एक बहुत विशेष चीज़ है और मुझे लगता है कि ये आ, हर दृष्टि से हर दृष्टि से उचित है।
it should be reviewed, उचित है, रिव्यू नहीं करना चाहिए, मतलब ये अधिकार रहना चाहिए उनके पास।
हाँ, ये एक संतुलन का
लेकिन संसद तो बहुत परेशान होती है, कई मौके ऐसे आए जिसमें आपने कहा कि संसद का इस मसले पर सुप्रीम कोर्ट जो है सीमा लांग रहा है।
स, स, स,
आजकल तो हम रोज सीमाएं लांगते हैं, सीता के बाद सुप्रीम कोर्ट ने सबसे ज्यादा सीमाएं लांगी
हाँ तो संसद संसद के सदस्य या सरकार भी अगर चाहे तो बोलती रहे, इसमें कोई दो राय नहीं, बोले। लेकिन सुप्रीम कोई एक तीसरा व्यक्ति तो हो जो जो संविधान की व्याख्या भी करता रहे, इंटरप्रेट करता रहे।
जो उस पर,
और इसलिए जैसे मान लीजिए ये राजद्रोह वाला ही विषय है, अगर सुप्रीम कोर्ट ने संवैधानिक पीठ न बनाई होती तो जो चल रहा था वो चलता।
तो इसका क्रेडिट आप सरकार को नहीं दे रहे हैं,
तो मैं ये कहूँगा कि सर इसकी क्रेडिट प्रधानमंत्री को है। प्रधानमंत्री ने हस्तक्षेप करके और कहा, आश्वासन सरकार का तो मत ये था कि ये कानून उचित है, तो जब उन्होंने निर्देश दिया, हस्तक्षेप किया और कहा कि नहीं हम इसको रिव्यू करेंगे, तो मुझे ऐसा लगता है कि जो व्यक्ति, मेरा आशय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से है, जो व्यक्ति इमरजेंसी
खिलाफ
के खिलाफ लड़ा हो वह अनुचित कानून से कोई किसी के मानवाधिकार को की का की मानवाधिकार का हनन होता हो या किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन होता हो तो ये अनुचित है।
नहीं उल्लंघन कर, खेलने नहीं देंगे। जो संविधान की अनकही कहानी तो ठीक है, लेकिन भारतीय संविधान आज आपको लग रहा है कि ये देश मोटे तौर पर संविधान के हिसाब से चल रहा है,
इस किताब से साक्षरता थोड़ी बढ़ेगी और देश को संविधान के के अनुसार चलाने के लिए ज़रूरी है कि नागरिक ये जाने कि संविधान में क्या है।
क्या है
और मैं ये कहूँगा कि 2015 से संविधान के बारे में जागरूकता इसलिए पैदा हुई है क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर की स्मारक के बाद प्रधानमंत्री ने संविधान दिवस की घोषणा की, तो देश संविधान के अनुसार तभी चलेगा जब देश का हर नागरिक संविधान के प्रति जागरूक होगा और जहाँ जनप्रतिनिधि संविधान का उल्लंघन कर रहे हैं, जहाँ शासन संविधान का उल्लंघन कर रहा है, वहाँ नागरिक अपनी जागरूकता से उसको रोकेंगे।
जो घोषणा जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। संविधान पर इतनी लंबी चर्चा राय साहब के साथ हुई है और जो महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही कि संविधान से लोकतंत्र तभी चलेगा जब आप संविधान के बारे में जागरूक होंगे, और साक्षरता के लिए सुरुचि होना जरूरी है। सुरुचि के लिए ये किताब बेहतर है, आप पढ़ेंगे तो ज्ञान भी मिलेगा और लोकतंत्र भी मजबूत होगा। बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you very much.